नमस्कार मित्रों, desire point चैनल में मैं अमित सर और आज हम कक्षा 11 के प्रथम अध्याय जिसका नाम है my struggle for an education, अर्थात शिक्षा के लिए मेरा संघर्ष, जिसके लेखक बुकर टी वॉशिंगटन जी हैं, उसके शेष बचे हुए भाग का अध्ययन करने वाले हैं। पिछले पार्ट में हमने यहाँ तक अध्ययन कर लिया था और उसके बाद हमें यहाँ से इसके आगे से अध्ययन करना था। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं हमारा अध्याय आगे क्या कहता है। तो बेटा देखते हैं, कहते हैं कि द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, या फिर कह सकते हैं कि दूसरे दिन प्रातःकाल, आई फाउंड, आई मीन्स मैंने, फाउंड मतलब पाया, माई सेल्फ मतलब अपने आप को, मैंने अपने आप को पाया समवाट रिफ्रेश्ड, कुछ तरोताज़ा पाया। यानी यहाँ से यहाँ तक कह रहे हैं कि दूसरे दिन प्रातःकाल मैंने अपने आप को कुछ तरोताज़ा पाया। बट लेकिन I was extremely hungry, I means मैं, वाज मीन्स था, एक्सट्रीमली मतलब बहुत ज़्यादा, हंग्री मतलब भूखा, लेकिन मैं बहुत अधिक भूखा था। एज सून एज जैसे ही, इसका मतलब तो आप लोग जानते होंगे, एज सून एज जैसे ही, इट बिकम लाइट थोड़ा प्रकाश हुआ, इनफ मतलब थोड़ा बहुत प्रकाश हुआ, फॉर मी मेरे लिए, टू सी ताकि मैं देख सकूँ, माई सराउंडिंग अपने आस पास, यानी एज सून एज जैसे ही it become light enough for me, थोड़ा इतना प्रकाश हो गया, टू सी माई सराउंडिंग्स कि मैं अपने आसपास देख सकूँ, यानी जैसे ही इतना प्रकाश हुआ कि मैं अपने चारों ओर की वस्तुएँ देख सकूँ, आई नोटिस्ड मैंने ध्यान दिया या फिर मैंने देखा, दैट कि I was near a large ship, I was near मैं पास था, अ लार्ज शिप एक बड़ी जहाज के, यानी मैं एक बड़ी जहाज के पास था। तो बेटा यहाँ से लेकर यहाँ तक कहने का तात्पर्य यह है कि जैसे ही इतना प्रकाश हुआ कि मैं अपने चारों ओर की वस्तुएँ देख सकूँ, तो मैंने देखा कि मैं एक विशाल जलयान के समीप हूँ। It seemed to be unloading, it seemed ऐसा लग रहा था, टू बी अनलोडिंग कि कुछ उतारा जा रहा है, a cargo of pig iron. Pig iron means होता है कच्चा लोहा, यानी it seem to be unloading a cargo of pig iron, अर्थात ऐसा लगा कि उस पर से यानी उस जहाज पर से कच्चे लोहे को उतारा जा रहा है। आई वेंट एट वंस, मैं तुरंत ही, आई वेंट गया, टू द वेसल उस जहाज के पास, एंड आस्क्ड द कैप्टन और कैप्टन से पूछा, आस्क मीन्स पूछना, कैप्टन मीन्स जहाज का कैप्टन होता है, टू परमिट कि वह मुझे आज्ञा दे, मी मतलब मुझे, परमिट मीन्स आज्ञा दे, टू हेल्प सहायता करने के लिए, अनलोड यानी उतारने के लिए, द वेसल इस जहाज़ से सामान को उतारने के लिए मुझे मदद करने दे। In order to get money, जिससे मुझे कुछ धन मिल जाए, फॉर फूड, भोजन के लिए। अर्थात फिर से एक बार आराम से, कोई जल्दी नहीं है कि I went at once to the vessel and asked the captain, यानी यहाँ से I went at the once to the vessel, मैं तुरंत उस जहाज़ के पास गया, एंड आस्क्ड द कैप्टन, और उस कैप्टन से परमिट मांगी यानी अनुमति मांगी, me to help unload the vessel, कि मैं जहाज़ को खाली कर सकूँ, in order to get money for food, जिसके यानी काम करने से मुझे भोजन के लिए पैसे मिल सके। अर्थात यहाँ से यहाँ तक कहने का मतलब है कि मैं शीघ्रता से जलयान के पास गया, उसके कप्तान से कहा कि मुझे वह उस जलयान में से माल उतारने की अनुमति दे दे ताकि मैं खाना खाने के लिए पैसे पा सकूँ। ठीक है। द कैप्टन, वह कप्तान, अ वाइट मैन, एक गोरा आदमी था, who seemed to be kind hearted, और दयालु हृदय वाला था, कंसेंटेड, अनुमति दे दिया, यानी कप्तान जो एक गोरा आदमी था और दयालु हृदय वाला प्रतीत हुआ, उसने मुझे अनुमति दे दी। I worked long enough to earn money for my breakfast. I worked, मैंने काम किया, लॉन्ग इनफ तब तक, टू अर्न मनी यानी धन कमाने के लिए, मैंने पैसे इकट्ठा करने के लिए काम किया, फॉर माई ब्रेकफास्ट यानी जिससे मैं अपने ब्रेकफास्ट यानी नाश्ते के लिए पैसे कमा सकूँ। यानी इसका कहने का मतलब सिंपल सा ये है कि अपने नाश्ते के लिए पैसे कमाने के लिए मैंने काफ़ी देर तक काम किया, यानी I work long, मैंने काफ़ी देर तक काम किया, इनफ टू अर्न मनी, पैसे कमाने के लिए, फॉर माई ब्रेकफास्ट, अपने नाश्ते के लिए, यानी अपने नाश्ते के लिए पैसे कमाने के लिए मैंने काफ़ी देर तक काम किया। एज आई रिमेंबर, और जहाँ तक मुझे याद है, इट नाउ, वहाँ, यानी यह घटना मुझे अभी जिस हिसाब से याद है, यानी कह सकते हैं सिंपल सी बात कहिए कि जैसा कि अब मुझे याद है, to have been about the breakfast, उस नाश्ते के बारे में, जैसा कि मुझे उस नाश्ते के बारे में याद है, that I have ever eaten best, वह सबसे अच्छा ब्रेकफास्ट नाश्ता था, that I have ever eaten, जो मैंने आज तक खाया है। यानी यहाँ से कह रहे हैं कि to have been about the breakfast, यहाँ से कहने का मतलब इनका ये है कि वह मेरी ज़िंदगी में खाया गया सबसे बढ़िया नाश्ता था। अब अगर यहाँ से पूरा लेकर यहाँ तक कहूँ तो ऐसे कहूँगा कि भाई I work से है, ठीक है, यहाँ से कहने का मतलब ये है कि अपने नाश्ते के लिए पैसे कमाने के लिए मैंने काफ़ी देर तक काम किया और मुझे ऐसा लगा जैसा कि अब तक मुझे याद आता है कि वह मेरी ज़िंदगी में खाया गया सबसे बढ़िया नाश्ता था। अगले पैसेज पर चलते हैं। अब बेटा कहते हैं कि माई वर्क, मेरे काम से या फिर मेरे काम ने प्लीज्ड, प्रसन्न कर दिया द कैप्टन, कप्तान को, यानी सो वेल, बहुत ज़्यादा, यानी कहने का मतलब है कि कप्तान मेरे काम से बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो गया। दैट ही टोल्ड मी, इतना ज़्यादा प्रसन्न हो गया कि ही टोल्ड मी, उसने मुझसे कहा कि आई कुड कंटिन्यू वर्किंग, मैं काम करना जारी रख सकता हूँ, फॉर अ स्मॉल अमाउंट, कुछ छोटी सी धनराशि पर, पर डे, प्रत्येक दिन। यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक कहना चाहते हैं कि मेरे कार्य से कप्तान इतना प्रसन्न हुआ कि उसने मुझसे थोड़ी सी मजदूरी पर प्रतिदिन अपने पास काम करते रहने को कहा। This I was very glad to do, this या मतलब I was very glad to do, यानी इसे करने में, इस काम को करने में मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई, यानी जब उसने मुझे अनुमति दे दी तो इस बात से मैं बहुत ज़्यादा प्रसन्न हुआ। आई कंटिन्यूड, मैंने जारी रखा, वर्किंग, काम करना, ऑन दिस वेसल, इस जहाज़ पर, for a number of days, कुछ दिनों तक। यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक कह रहे हैं कि पहले मैं इसका बता देता हूँ, this I was very glad to do, यानी बता चुका हूँ, फिर से बता दे रहा हूँ कि मैं भी काम करने के लिए बहुत खुश हुआ। और उसके बाद यहाँ से लेकर यहाँ तक कहने का मतलब ये है कि मैंने उस जलयान पर अनेक दिनों तक काम चालू रखा। आफ्टर बाइंग फूड, भोजन खरीदने के बाद, विथ माई स्मॉल वेगेस, छोटी सी वेगेस मतलब आमदनी से या फिर छोटी सी मजदूरी से भोजन खरीदने के बाद, after buying food with my small wages, अपनी छोटी सी मजदूरी से भोजन खरीदने के पश्चात, there was not much left to pay my way to Hampton, यानी there was not much left, बहुत ज़्यादा नहीं बचता था धन, टू पे अदा करने के लिए, माई वे टू हैम्पटन, यानी हैम्पटन जाने के लिए बहुत अधिक धन नहीं बचता था। माई वे यानी रास्ते में जाएंगे तो किराया लगेगा ना, वही कह रहे हैं, ठीक है। यानी यहाँ से कहने का मतलब ये है कि कहाँ गया बेटा, सॉरी, आफ्टर बाइंग फूड, यहाँ से यहाँ तक कहने का मतलब ये है कि अपनी छोटी सी मजदूरी से भोजन खरीदने के पश्चात इतना नहीं बच पाता था जिससे कि मैं हैम्पटन पहुँच सकूँ, ठीक है। अपनी छोटी सी मजदूरी से भोजन खरीदने के पश्चात इतना अधिक नहीं बच पाता था कि मैं हैम्पटन पहुंच सकूं। आगे कहते हैं कि इन ऑर्डर टू इकोनमाइज, In way every way possible, every way possible जिस तरह से पॉसिबल संभव हो सका, इन ऑर्डर टू इकोनमाइज, यानी कह रहे हैं कि in order to economise in every way possible, यानी जिस प्रकार से भी हो सका हर संभव प्रयास किया मैंने, यानी कह सकते हैं कि हर संभव प्रकार से बचत करने की भावना, ठीक है, भावना से आई कंटिन्यूड मैंने जारी रखा, टू स्लीप सोता रहा, यानी मैं सोता रहा, कहाँ सोता रहा, अंडर द साइड वॉक फुटपाथ के नीचे, यानी मैंने फुटपाथ के नीचे ही सोना जारी रखा ताकि मैं पैसे बचा सकूँ। यानी यहाँ से कह के यहाँ तक मतलब ये कह रहे हैं कि हर संभव प्रकार से बचत करने की भावना से मैंने फुटपाथ के नीचे ही सोना जारी रखा। When I had saved enough money with which to reach Hampton, when जब I had saved enough money मैंने पर्याप्त धन इकट्ठा कर लिया, विथ जिससे, which to reach, with which जिससे टू रीच पहुंचा जा सके हैम्पटन, यानी जब मैंने इतना काफ़ी धन बचा लिया कि हैम्पटन पहुंचा जा सके। आई थैंक्ड मैंने धन्यवाद दिया, द कैप्टन कप्तान को, ऑफ द वेसल जहाज के, फॉर हिज काइंडनेस उसकी उदारता के लिए, एंड स्टार्टेड अगेन और अपनी यात्रा पर चल पड़ा। यानी यहाँ से कहने का मतलब यहाँ तक ये है कि जब मैंने इतना धन बचा लिया कि हैम्पटन पहुँच जाऊँ, मैंने जलयान के कप्तान को उसकी दयालुता के लिए धन्यवाद दिया और पुनः अपनी यात्रा प्रारंभ कर दी। विदाउट एनी अनयूजुअल ऑक्यूरेंस, बिना किसी असाधारण घटना के, आई रीच्ड मैं पहुंचा हैम्पटन, मैं हैम्पटन पहुंच गया, with a surplus of exactly fifty cents with which to begin my education. यहाँ से पूरा बताता हूँ, पहले हिंदी बताता हूँ फिर बताता हूँ कि बिना किसी असाधारण घटना के मैं हैम्पटन पहुँच गया। मेरे पास अपनी शिक्षा प्रारंभ करने के लिए केवल पचास सेंट बचे थे। फिर से कि यहाँ से विदाउट एनी अनयूजुअल ऑक्यूरेंस, बिना किसी असाधारण घटना के, आई रीच्ड हैम्पटन, मैं हैम्पटन पहुँच गया, with a surplus of exactly fifty cents, fifty means पचास सेंट सरप्लस ऑफ एग्जैक्टली मेरे पास बचे थे, यानी मेरे पास केवल पचास सेंट थे, विथ जिससे टू बिगिन my education मैं अपनी शिक्षा प्रारंभ कर सकूं। फिर से यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक कहने का मतलब है कि बिना किसी असाधारण घटना के मैं हैम्पटन पहुँच गया। मेरे पास अपनी शिक्षा प्रारंभ करने के लिए केवल पचास सेंट बचे थे। <clears throat> The first sight of the large, देखिए द फर्स्ट साइट पहला दृश्य, ऑफ द लार्ज उस बड़े, three storey brick school building seemed to have rewarded me for all that I had undergone in order to reach the place. बेटा बहुत बड़ा है, ध्यान से समझना। पहले मैं बताता हूँ हिंदी, फिर आगे चलता हूँ, क्योंकि किसी को जल्दी नहीं है, आराम से समझना है, पढ़ना है। तो यानी कहने का मतलब ये है कि विशाल तीन मंजिला ईंटों के स्कूल के भवन के प्रथम दर्शन, झलक कह सकते हैं, ने मानो मुझे उस स्थान तक पहुँचने हेतु उठाए गए सभी कष्टों के लिए पुरस्कृत कर दिया। फिर से अब देखना एक एक लाइन कि the first sight of the large, उस बड़े, साइट मतलब देखना, यानी कहने का मतलब द फर्स्ट साइट पहला दृश्य या फिर पहले दर्शन ने ही, ऑफ द लार्ज उस बड़े, three storey brick school building, three storey यानी तीन मंजिला ब्रिक ईंटों की स्कूल की बिल्डिंग, वह तीन मंजिला ईंटों की स्कूल की बिल्डिंग सीम्ड प्रतीत हो रही थी, टू हैव रिवार्डेड पुरस्कार प्रतीत हो रही थी मे-, मेरे लिए, फॉर ऑल डैट वह सब कुछ आई हैड अंडरगॉन जो मैंने किया था, इन ऑर्डर टू रीच पहुँचने के लिए, द प्लेस इस प्लेस पर यानी इस स्थान पर। यानी फिर से मैं बताता हूँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक फिर से हिंदी बता रहा हूँ, पूरा खींच के हिंदी बता रहा हूँ, देख लेना, ठीक है। पूरी हिंदी इसकी ये होगी कि विशाल तीन मंजिला ईंटों के स्कूल के भवन के प्रथम दर्शन ने मानो मुझे उस स्थान तक पहुँचने हेतु उठाए गए सभी कष्टों के लिए पुरस्कृत कर दिया। यानी कहने का मतलब है अर्थात मैंने मार्ग के कष्टों को भुला दिया। द साइट ऑफ इट इसका दृश्य यानी दर्शन, seem to give me new life यानी नया जीवन दे रहा था, यानी कि उस दृश्य ने मानो मुझे नया जीवन प्रदान कर दिया। As soon as possible after reaching the ground of the Hampton Institute, as soon as जैसे ही यानी जितना जल्दी हो सका, पॉसिबल यानी जितना जल्दी हो सका, after reaching the ground of Hampton Institute यानी हैम्पटन इंस्टीट्यूट के प्रांगण में पहुंचकर जितना जल्दी संभव हो सकता था उतनी जल्दी, आई प्रेजेंटेड मैं उपस्थित हो गया, माई सेल्फ यानी अपने आप को उपस्थित कर दिया, बिफोर द बिफोर सामने, द हेड टीचर हेड टीचर के प्रधान अध्यापिका के सामने उपस्थित हो गया for assignment to a class, कक्षा में प्रवेश लेने के लिए। यानी यहाँ से यहाँ तक कहने का मतलब ये है कि हैम्पटन इंस्टीट्यूट के प्रांगण में पहुंचकर जितना जल्दी संभव हो सकता था उतनी जल्दी मैं कक्षा में प्रवेश पाने के लिए प्रधान अध्यापिका के सामने उपस्थित हुआ। हैविंग बीइंग सो लॉन्ग, यानी काफ़ी लंबे समय से, विदाउट, विदाउट याद रखिएगा, मैं आगे चल रहा हूँ, अगले पेज पर है कि हैविंग बीन सो लॉन्ग, काफ़ी लंबे समय से, विदाउट बिना, बिना प्रॉपर फूड पर्याप्त भोजन किए, अ बाथ बिना नहाए, एंड चेंज ऑफ क्लॉथिंग और बिना कपड़ा बदले, यानी अपने कपड़ों को बिना बदले, यानी बिना, कहने का मतलब है कि इतने दिनों तक बिना उचित भोजन, स्नान व बिना कपड़ा बदले। I did not of course, वास्तव में मैं नहीं कर सका, make a very favourable impression upon her, यानी उस पर मैं बहुत अनुकूल प्रभाव नहीं डाल सका। यानी कहने का मतलब ये है कि इतने दिनों तक बिना उचित भोजन किए, स्नान किए व बिना कपड़े बदले, वास्तव में मैं उसके ऊपर एक बहुत अनुकूल प्रभाव नहीं डाल सका। I could see at once, मैंने तुरंत देखा, दैट देयर वर डाउट्स, कि उसके संदेह है, इन हर माइंड, उसके मन में, about the wisdom of admitting me, मुझे प्रवेश देने में, एज ए स्टूडेंट, एक विद्यार्थी के रूप में। यानी I could see at once, मैंने तुरंत देखा, that there were doubts in her mind, कि उसके मन में संदेह था। मैंने तुरंत देखा कि उसके मन में संदेह था about the wisdom of admitting me, मुझे प्रवेश देने के लिए, एज ए स्टूडेंट, एक विद्यार्थी के रूप में। यानी कि मैंने तुरंत देखा कि मुझे छात्र के रूप में प्रवेश देने की बुद्धिमत्ता के बारे में उसके मन में संदेह थे। फॉर सम टाइम, कुछ समय तक। She did not refuse to me to admit me, यानी she did not refuse, refuse means होता है मना करना, उसने मना नहीं किया, टू एडमिट मी, मुझे प्रवेश देने से, यानी कुछ समय तक उसने ना तो मुझे प्रवेश देने से इनकार किया, नेदर और ना ही did she decide in my favour, ना उसने मेरे पक्ष में निर्णय लिया। माई फेवर यानी मेरे पक्ष में, डिसाइड मतलब निर्णय लेना। यानी कहने का मतलब है कि कुछ समय तक तो उसने ना मुझे प्रवेश देने से इनकार किया और ना उसने मेरे पक्ष में निर्णय लिया। I continue to linger about her, यानी मैं मंडराना कह सकते हैं, लिंगर मीन्स आसपास मंडराते रहना, यानी I continue to linger about her, मैं उसके आसपास ही रुका रहा। <clears throat> And to impress her in all the ways I could with my worthiness, यानी कहने का मतलब ये है बेटा, कहने का मतलब ये है कि I continue to linger about her, मैं उसके आसपास बना रहा। एंड टू इम्प्रेस, प्रभावित करने का, इम्प्रेस मतलब कहते हैं ना कि इम्प्रेस करना, तो वही है, उसे प्रभावित करने के लिए इन ऑल द वेज, सभी तरीके से, I could with my worthiness, यानी अपनी योग्यता से उसे प्रभावित करने के लिए, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि मैं उसे अपनी योग्यता से प्रभावित करना चाहता था, इसलिए उसके आसपास बना रहा। यानी कहने का मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक ये है कि भाई मैं उसके आसपास ही रुका रहा ताकि उस पर किसी तरह से भी अपनी योग्यता का प्रभाव डाल सकूँ। In the meaning, in the mean time, इसी समय, ठीक इसी समय, आई सा हर, मैंने उसे देखा, एडमिटिंग, प्रवेश देते हुए, अदर स्टूडेंट्स, दूसरे छात्रों को। इसी समय मैंने उसे दूसरे छात्रों को प्रवेश देते हुए देखा। एंड that, और इससे, added greatly to my discomfort, यानी इसके कारण मुझे डिस्कम्फर्ट यानी थोड़ा बहुत कह सकते हैं कि डिस्कम्फर्ट मीन्स होता है आराम मिलना, डिस्कम्फर्ट मीन्स मतलब उत्तेजित होना। मैं थोड़ा सा कंफ्यूज था, परेशान था, ये कह सकते हैं यहाँ पे। यानी कहने का मतलब सिंपल सा ही आप ये कहिए कि, कि I in the mean time, mean time I saw her admitting other students, मैंने इसी समय उसे दूसरे छात्रों को प्रवेश देते हुए देखा। And that added greatly to my discomfort, यानी और इसी बीच यानी इसकी वजह से मुझे बहुत बेचैनी महसूस हुई। यानी अगर मैं यहाँ से मिलाकर यहाँ से यहाँ तक कहूँ तो सिंपल सा, बहुत बड़ा सेंटेंस नहीं है, सिंपल सा कहने का मतलब ये है कि इस बीच मैंने उसे अन्य छात्रों को प्रवेश देते हुए देखा और इससे मेरी बेचैनी बहुत अधिक बढ़ गई। I felt, मैंने महसूस की, deep down in my heart, यानी मैंने अपने मन में गहरी वेदना महसूस की, that I could do as well as they, कि मैं भी उनकी तरह कर सकता हूँ, जैसे वे कर सकते हैं मैं भी वैसा कर सकता हूँ। If I could only get, यदि मुझे मिल जाए, अ चांस, एक अवसर, टू शो, दिखाने का, व्हाट वाज इन मी, कि मेरे पास क्या है। यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक सिंपल सा कहने का मतलब ये है कि मैंने अपने मन में गहरी वेदना महसूस की। यदि मुझे अपने अंदर की योग्यता दिखाने का अवसर मिल जाता तो मैं भी उन छात्रों के बराबर योग्यता से कार्य कर सकता हूँ। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। तो after some hours had passed, कुछ घंटे बीत चुकने के बाद, the head teacher said to me, प्रधान अध्यापिका ने मुझसे कहा कि the adjoining recession room needs sweeping, अर्थात साथ लगे हुए संगीत वाले कमरे को स्वीपिंग यानी झाड़ू पोछे की आवश्यकता है। टेक द ब्रूम, झाड़ू लो, एंड स्वीप इट, और इसे साफ कर दो, यानी झाड़ू उठा लो और उसमें झाड़ू लगा दो। यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक कह रहा है कि कुछ घंटे बीत चुकने के बाद प्रधान अध्यापिका ने मुझसे कहा कि साथ लगे हुए संगीत वाले कमरे को झाड़ू पोछे की आवश्यकता है, झाड़ू उठा लो और उसमें झाड़ू लगा दो। आगे बेटा, इट ऑकवर्ड टू मी, अर्थात कहने का तात्पर्य है कि it occurred to me at once, यानी एकाएक मुझे लगा कि यह एक मौका है, चांस है। That here was my chance, ये आगे कह भी रहे हैं कि it occurred to me at once that here was my chance, कि एकाएक मुझे ऐसा लगा कि मेरे लिए यह एक अच्छा मौका है। नेवर डिड आई रिसीव, मैंने कभी नहीं माना था एन ऑर्डर, किसी आदेश को, विथ मोर डिलाइट, इतनी खुशी के साथ, यानी मैंने इससे ज़्यादा खुशी के साथ कभी किसी की आज्ञा का पालन नहीं किया था। कहते हैं कि आई स्वेप्ट, मैंने साफ किया, द रिसेशन रूम, उस संगीत वाले कमरे को, थ्री टाइम्स, तीन बार, यानी उस संगीत वाले कमरे में मैंने तीन बार झाड़ू लगाई। देन, और तब, I got a dusting cloth, फिर मैंने एक पोंछने वाला कपड़ा लिया, and I dust it four time, और इससे चार बार सफाई की, यानी मैंने उस संगीत वाले कमरे में तीन बार झाड़ू लगाई, फिर मैंने एक पोंछने वाला कपड़ा लिया और उस कमरे में चार बार पोछा लगाया। ऑल द वुड वर्क्स, यानी सारे के सारे लकड़ी के काम पर, अराउंड द वॉल्स, यानी दीवालों पर, एवरी बेंच, प्रत्येक बेंच पर, टेबल, प्रत्येक मेज पर, एंड डेस्क, और प्रत्येक डेस्क पर, यानी इसके अलावा प्रत्येक फर्नीचर, यानी कहने का मतलब सिर्फ इस तरह से कहा जा सकता है कि इसके अलावा, यहाँ से मैं कहाँ पे था, सॉरी एक मिनट हट गया मेरा हाथ, कि all the wood works around the walls, every bench, table and desk. हाँ बेटा ठीक है, तो यहाँ से कहता है कि ऑल द वुड वर्क यानी पूरे लकड़ी के काम पर, द वॉल्स, एवरी बेंच, प्रत्येक दीवार, प्रत्येक बेंच पर, टेबल, मेज पर, एंड डेस्क, और प्रत्येक डेस्क पर। I went over four times, चार बार सफाई की, विथ माई डस्टिंग क्लॉथ, अपने सफाई वाले कपड़े से, यानी कहने का मतलब है कि अपने पोंछने वाले कपड़े से मैंने दीवारों पर के लकड़ी के पूरे काम पर, यानी all the wood works around the walls, यानी दीवारों पर के लकड़ी के पूरे काम पर, हर बेंच पर, मेज और डेस्क पर चार बार पोछा लगाया। अर्थात यहाँ से यहाँ तक कि अपने पोछने वाले कपड़े से मैंने दीवारों पर के लकड़ी के पूरे काम पर, हर बेंच पर, मेज पर और डेस्क पर चार बार पोछा लगाया। बिसाइड्स, इसके अतिरिक्त, एवरी पीस ऑफ फर्नीचर, हर एक फर्नीचर को हैड बीन मूव्ड, सरका करके, and every closet and corner, closet यानी दीवारों में बनी हुई जो अलमारी होती हैं उन्हें क्लोजेट बोलते हैं, एंड कॉर्नर और कोने पर, इन द रूम कमरे के, हैड बीन थोरली क्लीन्ड, बहुत अच्छी तरह से सफाई की। यानी यहाँ से यहाँ तक इसके कहने का मतलब ये है कि इसके अलावा प्रत्येक फर्नीचर को सरका करके दीवार में बनी हल हर अलमारी को, कमरे के हर कोने को अच्छी तरह से खूब साफ किया। यानी every piece of furniture had been moved, यानी प्रत्येक फर्नीचर को सरका करके, क्लोजेट दीवार में बनी हर हर अलमारी को, एंड कॉर्नर और कमरे के हर कोने को, ठीक है। यानी यहाँ से यहाँ तक इसके कहने का मतलब है कि इसके अलावा प्रत्येक फर्नीचर को सरका करके लक दीवार में बनी हर अलमारी को, कमरे के हर कोने को अच्छी तरह से खूब साफ किया। I had the feeling that in the large measure my future depended upon the impression I made upon the teacher in the cleaning of the room. यानी आई हैड द फीलिंग, मुझमें यह भावना आ गई थी, that in a large measure, कि एक बहुत बड़ा भाग माई फ्यूचर मेरे भविष्य का, डिपेंडेड आश्रित है, अपॉन द इम्प्रेशन उस प्रभाव पर, आई मेड जो मैं बनाऊंगा, अपॉन द टीचर उस अध्यापिका के ऊपर, इन क्लीनिंग साफ करके, ऑफ द रूम इस रूम को। यानी इसके कहने का मतलब, पूरा कहने का मतलब है यहाँ से यहाँ तक मैंने एक एक बता दिया है, मैं पूरा बता दे रहा हूँ कि इसके पूरे कहने का मतलब है कि मुझ में यह भावना भर गई थी कि उस कमरे की सफाई करके उस अध्यापिका पर मैं जो प्रभाव पैदा करूँगा, एक बड़ी मात्रा में मेरा भविष्य उसी पर निर्भर होने वाला है। व्हेन आई वाज थॉ, जब मैंने साफ सफाई कर ली तो I reported to the head teacher, यानी जब मैंने अपना काम पूरा कर लिया, सब कुछ कर लेने के बाद मैंने प्रधान अध्यापिका को सूचना दी। She was a Yankee. बेटा यांकी वो लोग होते हैं जो यूनाइटेड स्टेट यानी यूएसए के उत्तरी राज्यों में रहते हैं, यानी जो यूएसए के उत्तरी राज्यों में रहने वाले लोग होते हैं उनको यांकी बोलते हैं। कहता है she was a Yankee, वह एक यांकी थी, यानी फिर ऐसे कह सकते हैं कि वह यूएसए के उत्तरी राज्यों की रहने वाली थी, वुमेन यानी महिला थी। वह यूएसए के उत्तरी राज्यों की रहने वाली एक महिला थी। Who knew, जो जानती थी, just where to look for dirt, कि धूल कहाँ मिल सकती है। यानी वह यूएसए के उत्तरी राज्यों की रहने वाली एक महिला थी जो जानती थी कि धूल कहाँ पर मिल सकती है। She went into the room, वह कमरे के अंदर गई, and inspected the floor and closet, यानी वह कमरे के अंदर गई और उसने फर्श और दीवार की आलमारियों का निरीक्षण किया। क्लोजेट यानी दीवार में बनी हुई अलमारियाँ, कोई कोई मीनिंग ऐसी नहीं है जो ना आप, आपको आ रही हो, ठीक है। Then she took her hand, देखो बेटा इसको ध्यान से समझना, ये है हैंड कर चीफ यानी रुमाल, इसका उच्चारण गलत मत करना, ठीक है। हैंड कर चीफ है, पूरा सही है, हंड्रेड परसेंट सही है, ठीक है, कुछ भी साइलेंस नहीं होने वाला। तो कहता है then she took her hand handkerchief यानी रुमाल, तब उसने अपना रुमाल निकाला, एंड रब्ड इट और इसे रगड़ा, ऑन द वुड वर्क लकड़ी के काम पर, अबाउट द वाल्स दीवालों पर, and over the table and benches मेजों और बेंचों के ऊपर। यानी फिर उसने अपना रुमाल निकाला और उसे दीवारों पर, लकड़ी के काम पर, मेज और बेंचों पर रगड़ा। When she was unable to find one bit of dirt, when जब she was unable वहाँ नहीं पा सकी, टू फाइंड पा नहीं सकी, वन बिट एक छोटा सा भी टुकड़ा, ऑफ डर्ट धूल का, ऑन द फ्लोर, फ्लोर यानी फर्श पर, और a particle of dust on any of the furniture और ना ही किसी फर्नीचर पर, यानी जब वहाँ फर्श पर या किसी भी फर्नीचर पर धूल का एक भी कण पाने में असमर्थ रही। She क्वाइटली रिमार्क्ड, उसने बड़ी शांति से कहा, I guess मुझे लगता है, you will do to enter this institute, कि मुझे लगता है कि तुम इस संस्था में प्रवेश पाने के लायक हो। आगे चलते हैं, फिर से एक बार फिर से बता देता हूँ कि यहाँ से लेकर वेन से लेकर यहाँ तक कहता है कि जब वह फर्श पर या किसी भी फर्नीचर पर धूल का एक भी कण पाने में असमर्थ रही तो उसने शांत भाव से टिप्पणी की। उसने कहा कि मुझे लगता है कि तुम इस संस्था में प्रवेश पाने के लायक हो।
I was one of the happy soul on earth, मैं धरती पर सबसे अधिक प्रसन्न लोगों में से एक था। The sweeping of that room, उस कमरे की सफाई, वाज माय कॉलेज एग्जामिनेशन, यानी उस कमरे की सफाई करना ही उस कॉलेज के लिए मेरी प्रवेश परीक्षा थी। I have passed several examinations, मैंने पास किए हैं सेवरल एग्जामिनेशन, कई परीक्षाएं उत्तीर्ण की हैं मैंने। सिंस देन, तब से, यानी तब से मैंने अनेक परीक्षाएं उत्तीर्ण की। बट लेकिन आई हैव ऑलवेज फेल्ट, मुझे हमेशा महसूस होता है that this was the best, कि यह सबसे अच्छी थी वन आई एवर पास्ड, जो मैंने उत्तीर्ण की। यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक कहने का मतलब यह है कि तब से मैंने अनेक परीक्षाएं उत्तीर्ण की, किंतु मैंने हमेशा महसूस किया कि उन उत्तीर्ण की जाने वाली परीक्षाओं में यह परीक्षा सबसे उत्तम थी। बेटा आशा करते हैं आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मित्रों के साथ वीडियो शेयर कीजिएगा ताकि वहाँ भी इसका लाभ ले सके। अगले वीडियो में फिर, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।